हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हेल्प ट्रैकर के नए वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने मोबाइल से किसी फ़ोटो या सिगनेचर को रिसाइज कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं, जब भी आप कोई फॉर्म भरने जाते होंगे तो वहाँ पे आपको जब फ़ोटो अपलोड करनी है, सिगनेचर अपलोड करने हैं, तो पूछता है कि आपकी फ़ोटो दो सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आपके सिगनेचर सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप उन्हें अपने मोबाइल से किस तरह से रिसाइज कर सकते हैं। अगर आप फॉर्म मोबाइल से ही भरते हैं, आजकल तो ज़्यादातर फॉर्म मोबाइल से ही भर लिए जाते हैं, ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं है भरने में। तो चलिए जानते हैं किस तरह से जो है रिसाइज कर सकते हैं फ़ोटो को मोबाइल से। आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको इस तरह के तमाम वीडियो चैनल के मिलते रहें। तो देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन अपने मोबाइल में डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसका नाम है photo एंड पिक्चर रिसाइजर। फिलहाल इसकी लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जब आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि ये एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इस एप्लीकेशन में जो है, इस एप्लीकेशन में आपको इतने ऑप्शन मिलेंगे, सिलेक्ट photo, टैग photo. अगर आपके पास पासपोर्ट साइज की जो photo है जो लगती है तो आप उसे रख लीजिए कैमरे के सामने। आजकल तो ज़्यादातर मोबाइल के कैमरे अच्छे ही आते हैं, तो अच्छे उससे जो है आपको सही से फ़ोटो लेना है और सिग्नेचर करके सफ़ेद कागज़ पर सिग्नेचर करके फ़ोटो उसकी ले लेनी है। और उसके बाद या तो आप आपके गैलरी में रखिए तो वहाँ से सेट कर सकते हैं। तो मैंने पहले से लेके रखी है तो मैं सेट कर लेता हूँ। तो देखिए ये फ़ोटो यहाँ से मैं ले ले रहा हूँ। फिलहाल मेरी फ़ोटो ऐसी है, मैं आपको केवल दिखाने के लिए यहाँ पे बता रहा हूँ, आपकी फॉर्मल फ़ोटो होनी चाहिए, ठीक है। अब आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, फ़ोटो को काट सकते हैं, ये देखिए क्रॉप कर सकते हैं मैनुअली या रिसाइज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से यहाँ पे आप इसे रिसाइज कर सकते हैं फ़ोटो को, जैसा भी सेट करना चाहें। फिलहाल मैं फ़ोटो को नहीं करूँगा रिसाइज। अब यहाँ पे आपको इधर आना है, इस पर क्लिक करना है। अब आपको कितना फ़ोटो, कितना केबी की फ़ोटो लेनी है वो यहाँ से आपको सेट करना पड़ेगा। तो कस्टम आप यहाँ पे डाल दीजिए, नहीं तो यहाँ पे जा कर के साइज़ दिए गए हैं, तो आप जिस साइज़ की फ़ोटो यहाँ पे करना चाहते हैं, जितनी छोटी करना चाहते हैं उस हिसाब से सेट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक ये छियानवे के बी की हो गई है, चार सौ अस्सी इंटू आठ सौ तिरपन इतने का मैंने लिया था। तो आप एक एक करके लीजिए, जितना आपको मांगा गया होगा उससे कम जैसे ही आ जाए तो उसके बाद सेव कर दीजिए, यानी कि सेव हो चुकी है, ठीक है। तो ये सेव हो गई है फ़ोटो हमारी। अब यहाँ आप नीचे जा कर के रिसाइज फ़ोटो यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए फ़ोटो सेव हो गई छियानवे के बी की। अब आप इसे अपलोड कर सकते हैं कहीं भी। इसी तरह सिग्नेचर भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखा देख सकते हैं आप, सिग्नेचर हमने यहाँ पे सेव किया हुआ है। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल से बहुत सरल तरीके से कर सकते हैं। आने वाले वीडियो में आपको कंप्यूटर से भी बताऊंगा बहुत ही सरल तरीके से। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।